हेलो my lovely students, उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। Socio Point चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग BA के MCQ सॉल्व कर रहे हैं, BA sociology से रिलेटेड है ना, और जो कि सारे ही लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। जितने भी लोग sociology से रिलेटेड MCQs, अ, आते हैं जिनके एग्ज़ाम्स में और एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हो, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। और आज का टॉपिक है हमारा Social Structure, सामाजिक संरचना, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि डेली अपडेट्स आपको मिलती रहें, बेल आइकन प्रेस कर देना, ठीक है। और सब्सक्राइब तो करना पड़ेगा आपको, है ना, अगर आपको डेली अपडेट्स चाहिए। इसके अलावा लाइक भी कर दिया करो अगर आपको अच्छा लगता है, भूल जाते हो आप लोग शायद, है ना। और फीडबैक दिया करो ताकि मेरा भी मोटिवेशन बना रहे आप लोगों के लिए, वरना मैं बंद कर देती हूँ। देखो बहुत सारे प्लेलिस्ट में देखो आधे अधूरे हैं, क्योंकि मुझे फीडबैक ही नहीं मिलता है, मुझे पता ही नहीं चलता है कि आपको रियली हेल्पफुल लग रहा है कि नहीं लग रहा है। कुछ बताया करो, ठीक है। तो चलिए हम लोग फ़िलहाल शुरू करते हैं MCQs। और हाँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स मैं दूंगी आपको, तो वो सारे चेक कर लिए, कर लिया करो। और ये वीडियो हिंदी में है, अभी मेरे पास हिंदी, अ, क्वेश्चंस ईजिली अवेलेबल हैं तो मैं हिंदी में वीडियोस बना रही हूँ। बट अगर आपको इंग्लिश में प्रैक्टिस करना है तो विद आंसर्स मुझे उसके फ़ोटोज़ मेल कर दो, मैं आपको प्रैक्टिस करवा दूँगी, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चंस। सामाजिक संरचना का कौन सा तत्व नहीं है? Social Structure के एलिमेंट्स होते हैं बहुत सारे, ठीक है। तो ये जो ऑप्शंस दिए हुए हैं इसमें से कौन सा तत्व नहीं है पूछा है। सामाजिक मूल्य, संस्कृति, सामाजिक परिस्थिति या सामाजिक भूमिका। और जो भी चैप्टर्स मैं आपको MCQs करवाती हूँ ना, उसका डिटेल्ड वीडियो भी देख लिया करो। इन सारे वीडियोस जो भी मैं बोलती हूँ ना कि ये भी देख लिया करो, वो भी, वो सारे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको ऑलरेडी उसके लिंक्स दे देती हूँ, प्लेलिस्ट दे देती हूँ। प्लेलिस्ट का लिंक खोलोगे तो उसमें आपको देखना पड़ेगा कि हाँ Social Structure वाला वीडियो कहाँ पे है। तो फिलहाल अगर आप उसको देख लेते हो ना ठीक से, तो ये जो MCQ सॉल्व करते हो उसको सॉल्व करने में बहुत अच्छा लगेगा। जब मैं क्वेश्चंस पढ़ती हूँ तब तक आप आराम से आंसर गेस कर सकते हो उसका, है ना, क्योंकि आपको पहले से इन्फॉर्मेशन नॉलेज रहेगी इसके बारे में, ठीक है। तो इसमें से सामाजिक संरचना के तत्व पूछ रहा है। जैसे एक इंसान है, ठीक है, ये सो-, ये इंसान तो है नहीं, ये इंसान का एक स्ट्रक्चर है कि हाँ ये हाथ हो गए, ये पैर हो गया और ये सिर हो गया और ये बॉडी हो गया। ये क्या है? ह्यूमन स्ट्रक्चर है। तो जैसे ह्यूमन स्ट्रक्चर के बहुत सारे क्या है तत्व हैं कि हाथ, पैर, ठीक है, सिर, इन सबसे मिला करके बना हुआ है। तो वैसे ही पूछा है कि सोसाइटी का स्ट्रक्चर किन सारी चीज़ों से मिला करके बना हुआ है, उसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं। तो इसमें से एक है, सारी चीज़ें आती हैं, बट एक है जो नहीं आता है, वो आपको बताना है। तो सामाजिक मूल्य, संस्कृति, सामाजिक परिस्थिति या सामाजिक भूमिका, इसमें से कौन सा तत्व नहीं है? तो आंसर होगा आपका सी, संस्कृति सामाजिक संरचना का तत्व नहीं है, ठीक है। और संस्कृति के अंदर मूल्य, परिस्थिति, भूमिका, हर एक चीज़, सोसाइटी की पूरी हर एक चीज़ संस्कृति के अंदर आ जाती है। बट अगर हम Social Structure की बात करें तो इसमें ह्यूमन इंटरेक्शंस आते हैं कि इंसान का आपस में बातचीत करना, ठीक है। इसके अलावा परिस्थिति, भूमिका वो भी आता है, सामाजिक मूल्य भी आते हैं, सामाजिक संस्थाएँ भी आती हैं और सोशल प्रोसेसेस आती हैं, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें आती हैं क्या, किसमें, Social Structure या सामाजिक संरचना के अंदर, बट संस्कृति नहीं आती है। तो Social Structure से आप क्या समझ रहे हो कि जो चीज़ें हमें सोसाइटी की बाहरी तौर पर चीज़ें हमें दिखाई देती है ना, वो सारी चीज़ें, और इसके अलावा जो चीज़ें इस स्ट्रक्चर को प्रोसेस में रखती हैं, उसको काम कराती हैं, ज़िंदा रखती हैं, वो सारी चीज़ें, जैसे सोशल प्रोसेसेस, सामाजिक प्रक्रियाएँ, प्रक्रियाओं में क्या होता है, कॉन्फ्लिक्ट भी होता है, है ना, संघर्ष, सहयोग, सात्मीकरण, ये सारी परसंस्कृति ग्रहण, ये सारी क्या होती हैं, मॉडर्नाइजेशन, है ना, संस्कृतिकरण, ये सारी चीज़ें क्या हैं, प्रक्रिया है समाज की। तो इनसे क्या होता है, समाज चलता है। तो ये सारी क्या है, सामाजिक संरचना के एलिमेंट्स होंगे, ठीक है। रेडक्लिफ ब्राउन जो हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, जो रेडक्लिफ ब्राउन हैं, मानव शास्त्री हैं, जो कि समाजशास्त्री भी हैं, ठीक है। तो उन्होंने कहा है कि Social Structure को हम दो भाग में विभाजित करके देख सकते हैं, एक सोसाइटी का जो बाह्य तत्व होता है और दूसरा जो आंतरिक तत्व होते हैं, है ना। बाह्य तत्व मतलब जो चीज़ें हमें बाहरी तौर पर दिखाई देती हैं, जो उसके स्ट्रक्चर को फॉर्म करती हैं, जिनको हम देख सकते हैं, और दूसरा आंतरिक तत्व जो उसको चलाने में मदद करते हैं, ठीक है। जैसे बाहरी तत्व में हमने देख लिया परिस्थिति, भूमिका, संस्थाएँ, ठीक है। आंतरिक तत्व में क्या हो गया, जो इंटरेक्शन करते हैं, जो धर्म है, कानून है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या हो गई, उसको चलाने वाली सरकार, ठीक है, राज्य, ये सारे आंतरिक तत्व हो गए। तो ये चीज़ आपको याद रखना है कि रेडक्लिफ ब्राउन ने सोशल फिजियोलॉजी और सोशल मॉर्फोलॉजी की बात करी है, एक सामाजिक आकारिकी और दूसरी आ, हिंदी में कहते हैं सामाजिक क्रिया तंत्र, ठीक है। तो एक बाह्य तत्व होता है और एक आंतरिक तत्व होता है, एक सोशल फिजियोलॉजी, एक सोशल मॉर्फोलॉजी। फिजियोलॉजी मतलब फिजिकल, मतलब जो क्रिया तंत्र होता है, और मॉर्फोलॉजी जो उसके आकार को डिसाइड करता है, सामाजिक आकारिकी बोलते हैं। तो इस तरीके की कुछ चीज़ें सुन लो, शायद कभी एग्जाम में आ जाए, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सामाजिक संरचना का आशय विभिन्न सामाजिक इकाइयों के तुलनात्मक रूप से स्थिर और प्रतिमानित संबंधों से है, ये कथन किसका है? स्टेटमेंट दिया हुआ है, वो बताना है हमें किसका है। देखो, इस स्टेटमेंट को समझो ध्यान से पहले, फिर मैं आंसर बताती हूँ आपको। ऑप्शन में कोजर, पार्सन्स, स्पेंसर, जॉनसन्स इतने लोग हैं, तो आंसर बताना है आपको कौन है। तो देखो सामाजिक संरचना की बात कर रहा है, ठीक है। Social Structure को ह्यूमन स्ट्रक्चर से आप कनेक्ट कर सकते हो कि जैसे ये स्ट्रक्चर है वैसे ही सोसाइटी का भी स्ट्रक्चर होता है। तो सोसाइटी के स्ट्रक्चर में जैसे फैमिली हो गया, ठीक है, मैरिज हो गया, किनशिप हो गया, उसके वैल्यूज़ हो गए, तो ये सारी कुछ चीज़ें होती है ना वैसे ह्यूमन स्ट्रक्चर की तरह। तो स्टेटमेंट को पढ़ो, सामाजिक संरचना का आशय विभिन्न सामाजिक इकाइयों का, मतलब ये बहुत सारी जो यूनिट्स हैं उसकी विभिन्न सामाजिक इकाइयों का तुलना तुलनात्मक रूप से स्थिर की बात कर रहा है, है ना, और प्रतिमानित संबंधों से है। अब यहाँ से आप कैच कर सकते हो ये जो तुलनात्मक रूप से स्थिरता की बात कर रहा है, मतलब ज़रूरी नहीं है कि पूरी तरीके से स्टेबल हो, मतलब एक सोसाइटी है, जैसे एक ह्यूमन स्ट्रक्चर है, ठीक है, तो ये कौन सा ऐसा सोशोलॉजिस्ट है जो ये बोल रहा है कि ये तुलनात्मक रूप से स्थिर है, मतलब पूरी तरीके से स्थिर नहीं है, तुलनात्मक रूप से स्थिर है और प्रतिमानित संबंधों से इसका तात्पर्य होता है। मतलब यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि सब कुछ अच्छे से चलता रहे, कभी-कभार कॉन्फ्लिक्ट भी हो सकता है, है ना। समाज के अंदर सब कुछ हमेशा हर चीज़ अच्छे से चलती रहे ये चीज़ ज़रूरी नहीं है, उसके अंदर संघर्ष भी होता है। इसलिए यहाँ पर स्थिरता पूर्णतया नहीं होती है बल्कि तुलनात्मक रूप से होती है, मतलब कंपैरेटिवली स्टेबिलिटी पाई जाती है सोसाइटी में, कम्प्लीटली स्टेबल नहीं कह सकते। तो ये चीज़ यहाँ से कैच कर सकते हो कि कोजर की डेफिनेशन है, क्योंकि वो संघर्ष को भी एक्सेप्ट करते हैं सोसाइटी के लिए। जैसे पार्सन्स हैं, पार्सन्स ये कहते हैं सोसाइटी में इस, अ, उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं, कहते हैं नहीं सोसाइटी में हमेशा अच्छे से फंक्शन होता रहता है, इसीलिए सोशल सिस्टम बना रहता है। और अगर मान लो, अ, कभी कॉन्फ्लिक्ट होता भी है तो उसमें बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो उस चीज़ को बाद में इक्वल कर देते हैं, वो चीज़, अ, मतलब उसमें मिक्सअप हो जाता है, तो कुछ वैसी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है सोसाइटी में, ठीक है। तो इसका आंसर फ़िलहाल क्या होगा, कोजर। कोजर कहते हैं कि जो, अ, सोसाइटी में कॉन्फ्लिक्ट होता है, संघर्ष होता है, मतलब जैसे विद्रोह हो जाते हैं, दंगे हो जाते हैं, तो कहते हैं कोजर वो भी इंपॉर्टेंट है सोसाइटी के लिए, उनको भी सोसाइटी के लिए इंपॉर्टेंट मान, मानते हैं कोजर। कहते हैं वो भी फंक्शनल होते हैं सोसाइटी के लिए, वो भी काम आते हैं सोसाइटी के डेवलपमेंट में, ये चीज़ है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस लेखक, किस एक लेखक ने सर्वप्रथम सामाजिक संरचना के तत्वों का उल्लेख किया? मतलब सोसाइटी के Social Structure के एलिमेंट्स का सबसे पहले हमें किसने बताया उसके बारे में कि Social Structure के एलिमेंट्स होते हैं? Parsons, Radcliffe Brown, Spencer, Coser. तो अभी मैंने किसी एक सोशोलॉजिस्ट के बारे में बात करी थी जो कि एक मानव शास्त्री भी थे, तो उन्होंने ही सबसे पहली बार बताया कि सामाजिक संरचना के तत्व होते हैं, ठीक है।
आंसर आपको पता होगा, अभी अभी बात हुई रेडक्लिफ ब्राउन, ठीक है, रेडक्लिफ ब्राउन जो कि Emile Durkheim से प्रभावित थे, ये एक मानव शास्त्री हैं, ठीक है, समाजशास्त्री भी हैं। फोर्थ ऑप्शन है, क्वेश्चन है आपका, सामाजिक संरचना विभिन्न इकाइयों से बनने वाली किस स्थिति का बोध कराती है? सामाजिक संरचना बहुत सारी इकाइयों से बनने वाली किस स्थिति का बोध कराती है? एक क्रमबद्धता का, एक व्यवस्था का, एक उपसंरचना का या काल्पनिक? तो आपको पता है, अगर आपने ये वीडियो देखा है डिटेल वाला तो अभी तुरंत बता देते आप, ठीक है। जैसे कि सामाजिक संरचना है, ह्यूमन से जोड़ो, ठीक है, वो बहुत सारी इकाइयों से बनने वाली किस स्थिति का बोध कराती है? बहुत सारी इकाइयाँ हैं, सिर, बॉडी, हाथ, पैर, ठीक है। तो ऑप्शन ए इज़ करेक्ट, क्रमबद्धता, मतलब इसके हाथ हमें यहीं लगाने हैं, पैर हमें यहीं लगाना है, बॉडी यहीं लगानी, बॉडी इधर नहीं लगानी है, ठीक है। तो बहुत सारी यूनिट्स से तो बना है Social Structure, बट उसको एक क्रम में भी आपको लगाना पड़ेगा, उसकी एक क्रमबद्धता भी होनी चाहिए, तभी Social Structure फॉर्म होगा। तो सामाजिक संरचना में एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है क्रमबद्धता, ठीक है। सामाजिक संरचना विभिन्न इकाइयों से बनने वाली किस स्थिति का बोध कराती है? मूर्त, अमूर्त, अस्थायी या काल्पनिक? देखो, जैसे ह्यूमन स्ट्रक्चर हम लोग देख रहे हैं ना बड़े आराम से, वैसे Social Structure हम लोग नहीं देख सकते। इसके अलावा Social Structure अस्थायी नहीं होता है, अस्थायी होता तो समाज का स्ट्रक्चर ही नहीं होता, है ना, स्ट्रक्चर ही नहीं बन पाता अगर स्टेबिलिटी ही ना होती सोसाइटी में। बिल्कुल मूर्त कोई इंसान नहीं है समाज, वो हमें दिखाई नहीं देता, ठीक है। जैसे मैकाइवर एंड पेज ने कहा है, society is the web of social relationship. समाज सामाजिक संबंधों का जाल है और सामाजिक संबंध हमें नहीं दिखाई देते, इसलिए समाज भी हमें नहीं दिखाई देता, ठीक है। हमें तो सिर्फ इंसान देख दिखाई देते हैं। अगर हम सैटेलाइट से देखें जा कर के तो हमें अगर सोसाइटी को देखें तो कैसी दिखाई देगी, बहुत सारे लोग हैं, ठीक है, ग्रुप्स में रह रहे हैं, इस तरीके से कुछ दिखाई देगा। तो समाज हमें नहीं दिखता, वो हमारे माइंड में है, ठीक है। अगर हम सब, हम सबकी याददाश्त चली जाए तो समाज ही नहीं रहेगा, ठीक है, हमें पता ही नहीं रहेगा कौन कौन है, कैसे रहना है, कैसे नहीं, ठीक है। तो ये दोनों तो ऑप्शन गलत हो गए। काल्पनिक नहीं है, समाज तो वास्तविक है, ठीक है, सोसाइटी तो है एक्चुअली में, तो अमूर्त है ये, यानी कि एब्स्ट्रैक्ट है, एग्जिस्ट करता है बट हमारे माइंड में, ठीक है, तो एब्स्ट्रैक्ट है। Option B is correct.
देन यांत्रिक संरचना वाले समाज का उल्लेख किस विद्वान ने किया है? यांत्रिक संरचना, ठीक है, यांत्रिक संरचना के बारे में वेबर ने कहा है, कोजर ने कहा है, रेडक्लिफ ब्राउन या दुर्खीम। देखो सोसाइटी के टाइप्स के बारे में बहुत सारे सोशोलॉजिस्ट ने बताया है, तो वही पूछ रहे हैं कि सोसाइटी में संरचना अलग अलग सोसाइटी की बात करते हैं। टाइप्स ऑफ सोसाइटी है ना, समाजों के प्रकार, मतलब जैसे पुराने टाइम टाइम का समाज था, फिर मिडिल टाइम का आया, फिर आज आधुनिक समय का है। तो इस तरीके के सोसाइटी के बहुत सारे अलग अलग बेसिस पे टाइप्स बताए जाते हैं। तो अलग अलग टाइम पीरियड के सोसाइटीज़ अलग अलग टाइप्स के थे, तो अलग अलग सोसाइटीज़ के स्ट्रक्चर भी अलग ही अलग होंगे। तो एक सोसाइटी ऐसी थी जहाँ की संरचना कैसी थी, यांत्रिक थी। यांत्रिक मतलब मशीन की तरह, यंत्रवत। तो इस टाइप की Social Structure के बारे में किसने बात की है? सीधा सा जवाब, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Emile Durkheim. ठीक है, एक सोसाइटी की स्ट्रक्चर की बात करते हैं कि सावयवी संरचना का समाज था, ध्यान से सुनना, सावयवी संरचना, और दूसरा बताते हैं यांत्रिक संरचना। वो कहते हैं एक सिंपल सोसाइटी थी, ठीक है, एक सिंपल सोसाइटी थी और एक है कॉम्प्लेक्स सोसाइटी। ठीक है, तो कहते हैं कि सिंपल सोसाइटी का जो स्ट्रक्चर था वो यांत्रिक संरचना वाला था, यानी कि सरल समाज हिंदी में कहते हैं सिंपल सोसाइटी को। तो जो सिंपल सोसाइटी का स्ट्रक्चर कैसा था, यांत्रिक संरचना वाला, और जो कॉम्प्लेक्स सोसाइटी थी यानी कि जटिल संरचना थी, वहाँ पर सावयवी समाज पाया जाता था। ठीक है, इसके बारे में अगर डिटेल से आपको जानना है तो उसका दुर्खीम का मैं आपको वीडियो आ, का लिंक मैं दे देती हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। मे बी उसका क्वेश्चन आ जाए आपके एग्ज़ाम में, ठीक है, BA Semester2 के एग्ज़ाम में। वैसे तो इम्पॉर्टेंट है सबके लिए, बट BA Semester2 की बात कर रही हूँ, मे भी आ सकता है एग्ज़ाम में, बहुत चांसेस हैं क्योंकि बहुत फेमस सोशोलॉजिस्ट हैं ये। ठीक है, फाउंडिंग फादर्स में से एक हैं sociology के। सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं, सामाजिक संरचना को सामाजिक शक्तियों की क्रमबद्धता के रूप में किसने स्पष्ट किया है? ठीक है, देखो आ, शक्तियों से रिलेटेड चीज़ें या ज्ञान का समाजशास्त्र, इस तरीके की चीज़ें हम किससे जोड़ते हैं, जो इसका आंसर होगा। क्या आंसर है? मर्डॉक है, मर्टन है, मानहीम है या मार्क्स है? सामाजिक संरचना याद रखो, किसने कहा कि सामाजिक शक्तियों की क्रमबद्धता है, तो वो है आपका आंसर कार्ल मानहीम। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दो वक्तव्य कथन तथा कारण के रूप में दिए गए हैं, इनसे संबंधित सही उत्तर का कूट में से चयन करिए। कूट मतलब ये दिया हुआ है कूट, ठीक है, इसमें से आपको सही आंसर चूज़ करना है। इसमें से एक है कथन, दूसरा है उसका कारण। सामाजिक संरचना की प्रकृति अमूर्त होती है। सामाजिक संरचना की प्रकृति अमूर्त होती है, ये तो अभी हमने अब बताया ना आपको कि दिखाई नहीं देती हमें Social Structure, एब्स्ट्रैक्ट होता है। मूर्त लिखा होता तो गलत हो जाता क्योंकि दिखता तो नहीं है ना, अमूर्त है यानी कि कॉन्क्रीट नहीं है, एब्स्ट्रैक्ट है। तो सामाजिक संरचना की प्रकृति अमूर्त होती है क्योंकि सामाजिक संरचना अनेक इकाइयों की क्रमबद्धता है, इस वजह से हमें नहीं दिखता। क्या है कारण? बिल्कुल सही है, ठीक है, ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे इसका, ये सारे ऑप्शंस आप लोग पढ़ लीजिएगा। कथन और कारण दोनों सही हैं और दोनों एक दूसरे की सही व्याख्या भी कर रहे हैं। बहुत सारी यूनिट्स हैं सोसाइटी की, बहुत सारी यूनिट्स हैं और उसको अगर हम लोग सीक्वेंस में लगा दें तो Social Structure बन जाता है और सामाजिक संरचना की प्रकृति अमूर्त होती है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? सामाजिक संरचना की अनेक उपसंरचनाएं होती हैं। देखो नहीं बताना है कौन सा नहीं है सही, बाकी सारे सही हैं, कोई एक गलत है। सामाजिक संरचना की बहुत सारी अनेक उप इकाइयाँ होती हैं, मतलब जैसे ह्यूमन स्ट्रक्चर है, ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है, अब क्या इसकी बहुत सारी सब यूनिट्स होती हैं? पूछ रहे हैं। सामाजिक संरचना के विभिन्न अंगों के निर्धारित प्रकार होते हैं, मतलब अगर इस, ये है, ये है तो क्या हर एक हर एक पार्ट का अलग-अलग फंक्शन डिसाइडेड है कि किसको क्या काम करना है? सामाजिक संरचना की प्रकृति परिवर्तनशील होती है। क्या सामाजिक संरचना हर टाइम, ये जो स्ट्रक्चर है ये क्या हर वक्त बदलता रहता है? क्या सामाजिक संरचना अनेक, क्या सामाजिक संरचना में बहुत सारे मूल्यों का समावेश होता है? अभी हमने जब सबसे पहला क्वेश्चन सॉल्व किया था, अगर आपको याद हो, तो हमने बोला था ना कि सामाजिक संरचना में सामाजिक मूल्य आते हैं। मुझे आंसर बताओ, और, अ, मुझे बताओ कमेंट में कि क्या चीज़ नहीं आती है सामाजिक संरचना में, ठीक है। तो आप आराम से बता सकते हो सामाजिक संरचना की प्रकृति परिवर्तनशील होती है, ये गलत स्टेटमेंट है। अगर Social Structure हर वक्त बदलता रहेगा तो समाज में मतलब स्टेबिलिटी ही नहीं है, और स्टेबिलिटी नहीं है तो मतलब कोई स्ट्रक्चर भी नहीं है, सीधी सी बात है, ठीक है। तो कभी भी सामाजिक संरचना के बारे में परिवर्तनशील होना is wrong, but Lewis Coser बोलते हैं कि तुलनात्मक रूप से स्थिर होती है, मतलब उसमें ऐसा नहीं है कि परिवर्तनशीलता बिल्कुल ही नहीं पाई जाती, बिल्कुल निर्जीव चीज़ की तरह, ऐसा नहीं है, परिवर्तन होता है बट तुलनात्मक रूप से स्थिर होती है वो, है ना।
बहुत कम परिवर्तनशीलता होती है, बहुत शायद ही कभी देखने को मिले। क्रांतियाँ आती हैं ना, तब सामाजिक संरचना में परिवर्तन होता है। बिना क्रांति के सामाजिक संरचना में परिवर्तन नहीं हो सकता। लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। सामाजिक संरचना के तत्व दिए, पहले देख लेते हैं क्वेश्चन क्या है, इसमें मिलान करना है आपको और बहुत सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, उसमें से बताना है कौन सा सही है, ठीक है। सामाजिक संरचना के तत्व कौन से हैं? यांत्रिक एकता किससे रिलेटेड है? प्रिंसिपल्स ऑफ sociology किससे रिलेटेड है? Social Structure किससे रिलेटेड है? सबसे पहले आ, Social Structure की बात करी किसने? स्पेंसर ने की। सबसे पहले Social Structure की बात किसने की? स्पेंसर ने। फिर से याद कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट। और किस किताब में की? प्रिंसिपल्स ऑफ sociology में की। फिर सामाजिक संरचना के बारे में या सोशल फंक्शन के बारे में दोनों मैच करते हैं, उसके बारे में सिस्टमेटिकली किसने बात करी? Emile Durkheim ने बात करी। देखो, बात जिक्र किसने किया? स्पेंसर ने किया। सिस्टमेटिकली हमारे सामने चीज़ों को बहुत व्यवस्थित ढंग में कौन लेके आया? दुर्खाइम लेकर के आए, ठीक है। आ, ये आपके एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बता रही हूँ। सामाजिक संरचना के तत्व सबसे पहले रेडक्लिफ ब्राउन ने बताया था, है ना, कि सामाजिक संरचना के दो तत्व होते हैं, एक होता है आंतरिक तत्व, दूसरा होता है बाह्य तत्व। एक को कहते हैं आकारिकी, दूसरे दूसरे को क्या कहते हैं? आ, एक मॉर्फोलॉजी होता है, दूसरा फिजियोलॉजी होता है, एक क्रिया तंत्र होता है और दूसरा आकारिकी होता है, ठीक है। Social Structure किताब किसकी है? याद रखो, मर्डॉक की है। तो चलिए पहले हम लोग देख लेते हैं आंसर कैसे हम लोग निकालते हैं इसका। देखो, हमने सबसे पहले देख लिया कि सामाजिक संरचना के तत्व रेडक्लिफ ब्राउन ने बताया हुआ है। तो हम देख रहे हैं कि फर्स्ट का फोर, फर्स्ट का फोर कहाँ पे है? देखो, फर्स्ट का फोर यहाँ पर भी पता है, यहाँ पर भी पता है, यानी कि आंसर जो होगा ना, या तो ए में होगा या तो डी में होगा, because we are sure about कि सामाजिक संरचना का रेडक्लिफ ब्राउन ही है। फिर हमने देखा यांत्रिक एकता के बारे में अभी सॉल्व किया हमने। यांत्रिक एकता दुर्खाइम से जुड़ा हुआ है, यानी कि सेकंड का थ्री देखो कहाँ पे दिया हुआ है, सेकंड का थ्री यहाँ पे दिया हुआ है और कहीं नहीं दिया हुआ है, यानी कि ये वाला तो गया। आंसर क्या हो गया? ए, आंसर हो गया ए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। बताओ वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताओ, ओके।